हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सेकंड Class Maths का chapter number three more on Lines start करेंगे। इस वाले चैप्टर में हम डिफरेंट टाइप की लाइंस के बारे में पढ़ेंगे। बेसिकली दो तरह की लाइंस है, एक स्ट्रेट लाइन और एक कर्व लाइन। तो स्ट्रेट लाइन और कर्व लाइन दोनों के बारे में अपन इस वाले चैप्टर में देख लेते हैं। इसके अंदर एक एक्टिविटीज़ दे रखी है। टेक अ थ्रेड, एक धागा, एक रस्सी आपको लेनी है और उसको दोनों सिरों से पकड़ना है। पहला तरीका तो ये होगा कि हम उसको दोनों तरफ से बिल्कुल खींच के पकड़ लें तो वो हो जाएगी स्ट्रेट लाइन, और थोड़ा सा लूज़ अगर छोड़ दें तो फिर वो हो जाएगी कर्व लाइन। तो जब बिल्कुल खींच के पकड़ा हुआ है, स्ट्रेच किया हुआ है लाइन को, तो जो बनता है वो होती है स्ट्रेट लाइन, और जब लूज़ किया हुआ होता है तो जो बनती है उसको बोलेंगे अपन कर्व्ड लाइन। ठीक है, जैसे let us draw some lines by joining the dots. तो ये डॉट्स बनाए हुए हैं, उनको ज्वाइन करके अपन ने कुछ लाइंस यहाँ पे ड्रॉ करी है। जैसे ये दो डॉट्स हैं जो एक दूसरे के बिल्कुल सामने हैं, उनको मिला दिया तो ये लाइन बन गई, ऐसे ये लाइन बन गई, ये और ये। इनमें से ये जो लाइन है ये वाली, इसको बोलेंगे अपन वर्टिकल लाइन, जो ऊपर से नीचे आती है ये हो गई वर्टिकल लाइन या स्टैंडिंग लाइन। क्या बोल सकते हैं, वर्टिकल या स्टैंडिंग लाइन। ये जो है थोड़ी टेढ़ी जा रही है, उस वाली लाइन को बोलेंगे स्लैंटिंग लाइन या, ठीक है, टेढ़ी वाली लाइन होगी स्लैंटिंग लाइन। ये वाली जो लाइन है जो थोड़ी हॉरिजॉन्टल है, इसको बोलेंगे स्लीपिंग लाइन या हॉरिजॉन्टल लाइन। तो ये स्लीपिंग लाइन है और ये स्टैंडिंग लाइन है, ये स्लैंटिंग लाइन है, ये भी स्लैंटिंग लाइन है। तो स्टैंडिंग, स्लीपिंग, स्लैंटिंग, स्लैंटिंग, ठीक है। अब ये वाली जो लाइन है ना, ऐसे गोल घूमी हुई है, ये कर्व्ड लाइन मानी जाएगी, ठीक है। तो ये कर्व्ड फिगर है, सही, ये कर्व्ड फिगर है, ये कर्व्ड फिगर है, ये कर्व्ड फिगर है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है जिसको आप स्लीपिंग लाइन भी बोल सकते हो। ये स्लैंटिंग है, स्लैंटिंग है, स्लैंटिंग है, ये स्लैंटिंग है, ये वर्टिकल लाइन है या स्टैंडिंग लाइन है, ठीक है। तो ये अलग अलग टाइप की जो थ्री लाइंस थी, स्टैंडिंग, स्लीपिंग और स्लैंटिंग, वो हमने देखा, और इसके साथ साथ कर्व लाइंस भी हमने देखा है। तो इसमें दे रखा है here lines are straight lines, ये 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 और ये चारों स्ट्रेट लाइन है, और ये सब हैं ट्विस्टेड या कर्व्ड लाइंस, ठीक है। अब रिप्रेजेंटेशन ऑफ लाइंस, लाइंस का रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं, दोनों साइड एरो लगा देते हैं। ये एरो ये बताता है कि ये इनफाइनाइट यानी काफ़ी लंबी दूरी तक रेगुलर चलती रहती है, दोनों साइड तक ये बहुत लंबी दूरी तक हमेशा चलती रहेगी। The arrow heads at each end indicate the line continuous without end, ये चलती रहेगी बिना रुके। दोनों तरफ एरो जिधर जाता है ना उस डायरेक्शन में, ये लेफ्ट साइड में भी पूरा चलती रहेगी कंटिन्यूसली और राइट साइड में भी चलती रहेगी, ठीक है। इसको बोलेंगे लाइन।
अब लाइन के अलग अलग टाइप्स हैं, sleeping line, standing line, slanting line. अभी हमने देखा ना, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है इसको बोलते हैं स्लीपिंग, जो वर्टिकल लाइन है इसको बोलते हैं स्टैंडिंग लाइन, और जो थोड़ा तिरछा जा रहा है उसको बोलेंगे अपन स्लैंटिंग लाइन्स। हॉरिजॉन्टल से हॉरिजॉन्टल या स्लीपिंग एक है, फिर वर्टिकल और एक लास्ट है स्लैंटिंग। तो अपन स्लीपिंग, स्टैंडिंग, स्लैंटिंग छोटी क्लासेस में हमने पढ़ा भी है ये, उसे की उसी को यूज़ करेंगे। अब देखो यहाँ पे कुछ प्रैक्टिस करनी है आपको स्लीपिंग लाइन बनाने की, उसके बाद आपको यहाँ स्टैंडिंग लाइन बनाने की प्रैक्टिस करनी है, फिर स्लैंटिंग लाइन बनाने की प्रैक्टिस करनी है। ये प्रैक्टिस इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जितने भी मैथमेटिकल नंबर्स हैं या लेटर्स हैं हिंदी के या इंग्लिश के, है ना, तो उनको ड्रॉ करने के लिए इन्हीं का कॉम्बिनेशन यूज़ करना पड़ेगा आपको। Sleeping line, slanting line, standing line और कर्व्ड लाइन, इन चारों के कॉम्बिनेशन से बन जाएगा। ठीक है, अब लाइन बनाने के लिए एक रूलर का भी यूज़ हम करते हैं। रूलर का यूज़ कैसे करते हैं, जहाँ स्ट्रेट लाइन बनानी है वहाँ रूलर रख देते हैं और उसके साइड साइड पेंसिल चलाने के बाद रूलर को वापस हटा देते हैं, तो नीचे क्या हो जाता है, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ हो जाती है। ठीक है, अब जैसे ये वाला एक फिगर है, इसमें दो तरह की लाइंस हैं। कौन-कौन सी लाइन है, कुछ स्ट्रेट लाइन और कुछ कर्व्ड लाइन। तो स्ट्रेट लाइन को मैं ऐसा करता हूँ, ब्लू से दिखा रहा हूँ। जैसे देखो ये वाली स्ट्रेट लाइन है, ये स्ट्रेट लाइन है, ये स्ट्रेट लाइन है, है ना। इसके अलावा ये जो ट्रायंगल बीच में नोज़ वाला बना हुआ है ना, ये भी स्ट्रेट लाइन से बना हुआ है। और बाकी जो ग्रीन वाली है कर्व्ड, ये कर्व्ड है, ये कर्व्ड है, अंदर अंदर, ठीक है। तो आईज, स्माइल या लिप्स और ये जो नीचे वाला फेस का पोर्शन है, ये कर्व्ड लाइन से बनाया गया है। तो कुल मिला के इसमें स्ट्रेट लाइन और कर्व्ड लाइन दोनों हैं। सर्कल आईज के ऊपर भी देखो स्ट्रेट लाइंस बनाई गई हैं। तो स्ट्रेट लाइन और कर्व्ड लाइन से मिलकर फिगर्स बनाया जा सकता है। अब नंबर्स में कौन सी लाइन्स है वो देखते हैं। तो जो डिजिट्स हैं हमारे वो कौन-कौन से हैं, ज़ीरो है, ये कर्व्ड लाइन से बना। वन ये हमारा स्ट्रेट लाइन से बनेगा, है ना, देखो। फिर टू है तो टू you करके यू बनेगा, तो नीचे स्ट्रेट लाइन है, ऊपर कर्व्ड लाइन है। फिर थ्री ऐसे स्ट्रेट लाइन, फिर कर्व्ड लाइन, तो स्ट्रेट और कर्व्ड दोनों से बनेगा। फोर, फोर में स्ट्रेट लाइन से आएंगी, ऐसा बनाओ चाहे ऐसा बनाओ। फाइव में स्ट्रेट लाइन भी आएगी और कर्व्ड लाइन भी आएगी। सिक्स में ओनली कर्व्ड लाइन आएगी, कोई स्ट्रेट लाइन इसमें नहीं आएगी। सेवन में बस स्ट्रेट लाइन आएगी। एट में ओनली कर्व्ड लाइन आएगी। नाइन में कर्व्ड लाइन भी आएगी और स्ट्रेट लाइन भी आएगी। या नाइन को कभी-कभी कुछ लोग ऐसे यूं बनाने की जगह ऐसे भी बनाते हैं, तो वो नाइन पूरा ही कर्व्ड लाइन के अंदर आ जाएगा। तो देखो जो बुक में दे रखा है उसको कंसिडर करते हुए अपन चलते हैं। बुक में जो दिया हुआ है आपके वो ये है कि जो numbers are made from straight line, जो स्ट्रेट लाइन से बने हैं वो डिजिट्स हैं वन, फोर और सेवन। कौन कौन से हैं? एक तो है वन, ओनली स्ट्रेट लाइन है, फोर और सेवन। और जितने भी नंबर इन डिजिट्स के कॉम्बिनेशन से बनेंगे वो सब ओनली स्ट्रेट लाइन से बनेंगे। और कर्व लाइन से कौन कौन है? Zero, eight, three, nine, six, है ना। ज़ीरो और एट तो है ही, थ्री को हम दो तरीक़ों से बना सकते थे, एक ऐसे जिसमें स्ट्रेट लाइन है, बाकी इन्होंने ऐसे बनाया हुआ है तो दोनों कर्व लाइन आ जाएगा। नाइन को भी इन्होंने ऐसे ही बनाया है तो वो भी कर्व लाइन में कंसिडर कर लेते हैं, और सिक्स में भी हमने इसको कर्व लाइन से ही मान लिया है, ठीक है। तो आप ध्यान रखें केवल वन, फोर और सेवन तीन ऐसे डिजिट्स हैं जो ओनली स्ट्रेट लाइन से बन रहे हैं। Zero, eight, three, nine, six ऐसे डिजिट्स हैं जो ओनली कर्व लाइन से बन रहे हैं। और दोनों का कॉम्बिनेशन से कौन कौन है? ओनली दो डिजिट जो बचे हैं, एक तो टू और एक फाइव, ठीक है। तो ये पूरे नाइन टेन डिजिट्स आ गए। अब इनके कॉम्बिनेशन से हम सब कुछ बना सकते हैं। जैसे स्ट्रेट लाइन वाला बनाना है हमें, तो हमने देखा था स्ट्रेट लाइन वन, फोर और सेवन से बनेगा, तो आपको एक तो हो गया वन सेवन, आप वन फोर ले लो, आप वन हंड्रेड फोर्टी सेवन ले लो, आप इसके अलावा फोर हंड्रेड फोर्टी वन ले लो, फोर्टी सेवन लिख लो। तो वन, फोर और सेवन के कॉम्बिनेशन से जो भी डिजिट्स, जो भी नंबर्स बनेंगे उनमें ओनली स्ट्रेट लाइन यूज़ होगी। ओनली कर्व लाइन किस में यूज़ होगी? जो कर्व वाले डिजिट्स से बनेंगे। कर्व वाले डिजिट कौन कौन से हैं? Zero, eight, three, nine, six. कौन कौन से हैं? Zero, eight, three, nine, six. तो इनसे कॉम्बिनेशन से क्या बना सकते हैं? जैसे एट्टी बना लें, जैसे थर्टी बना लें, जैसे नाइन्टी बना लें, जैसे नाइन्टी सिक्स बना लें, जैसे नाइन्टी थ्री बना लें। तो इनमें ओनली क्या कौन सी लाइन यूज़ होगी? कर्व्ड लाइन यूज़ होगी। और अगर आपको स्ट्रेट एंड कर्व्ड दोनों यूज़ करना है तो एक डिजिट इसका ले लो, एक डिजिट इसका ले लो, जैसे वन सिक्स ले लो, ठीक है, ये, और या फिर सेवन ज़ीरो ले लो, ठीक है, या फिर ऐसा डिजिट भी ले सकते हो जो ऐसे टू आ जाए, जैसे तो टू एक सिंगल डिजिट में स्ट्रेट लाइन और कर्व लाइन दोनों हैं, ठीक है, फाइव आ जाए और थ्री आ जाए, ठीक है। तो ये कुछ तरीके हैं इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के। अभी कुछ डायग्राम्स बनाने हैं जो आप खुद कर सकते हैं। Thank you.